डेली कनेडियन न्यूज बुलिटन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट्रैक टीवी चीन में कैनेड़ के नए सपीर की जेरे हिरासत कैनेडियन शेहरियों माइकल स्पोर और माइकल कोवरिक से मुलाकात कुई है कैनेड़ में बेघर साबिक पौजियों के निये, छोटे घरों का मनसूबा, नया कैलिगरी गाउं बंदरा छोटे-छोटे मकनाच से बना हुआ है कैनेड़ में संसनिखे इस मुकाबले में आईलेंड को शिकस देकर ओलम्पिक्स होकी के लिए कॉलिप फाई कर लिया वाइट हाउस में हालोविन फाटी कहने का अमरीकी सदर और खातूने अबवल भी शरीक हुए दाइश राहनुमा अबुबकर अलबगदादी की बाकियात को ठिकाने लगा दिया गया कर दो दो दोटेक्ट कीमा अबुबकर आया युए are you concerned about your future we invite you to consider option Canada I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst and I've served the Canadian government for 16 years I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home for the past 26 years we have assisted professionals business people senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada we can help you and loved ones back home live the Canadian dream do it once do it right Swami Kashi Guruji ka kehna hai ke woh aapki tamam samasyaan ka hal janate hain Swami Kashi Guruji is a specialist in bringing back your loved ones he is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours aapke depression family court problems or bishumar misail ke halka dawa ka kehna hai swami Kashi Guruji se raapta ki jiye 647-765-6311 647-765-6311 address 565 Markham Road Scarborough kuch baat kur leiLove इतिजाज और आवाज में तब्दीली के वादे के साथ आंटेरियो की मुकनिना का इजलास तक्रीबन 24 सदी में सबसे तवीब वक्प के बाद दुबारा शुरू हुआ। इतिजाज और आवाज में तब्दीली के वादे के साथ आंटेरियो की मुकनिना का इजलास तक्रीबन 24 सदी में सबसे तवीब वक्प के बाद दुबारा शुरू हुआ। अच्छी होनी चाहिए। पार में अपनी काबीना में रदो बदल किया था जो उनकी हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा रीसेट था जो कई महीनों के लिए आवामी रद्दे अमल और मन्फी सुरुखियों की जट में था। चीन से खबर शौमल करेंगे आपको बताएं चीन में कैनेडा के नए सफी ने गुजिश्टा हफ़ते के दौरान वहाँ जिरे हिरासत कैनेडियन शेहरियों माइकल स्पूर और माइकल कोवरे के साथ अपने पहले कौंसलर दौरों की खायादत की। चीन में कैनेडा के नए सफी ने गुजिश्टा हफ़ते के दौरान वहाँ जिरे हिरासत कैनेडियन शेहरियों माइकल स्पूर और माइकल कोवरे के साथ अपने पहले कौंसलर दौरों की खायादत की। दौरों में हिसा लेना शुरू कर देंगे। माइकल स्पूर और कोवरे के कैनेडियन हुकाम की मुलाकातें करा हिजा चुकी है। आपको बताएं कैनेडा के एक इदारा छोटे मकाना की क्यम्यूनिटी बना कर बेघर पौजों की मदद करने की कोशिश कर रहा है जहां उन्हें अपनी मदद मिल सकती है। मसीद एफाल इस रिपोर्ट में। कैनेडा के एक इदारा छोटे मकाना की कैम्यूनिटी बना कर बेघर पौजों के मदद करने की कोशिश कर रहा है जहां उन्हें अपनी मदद मिल सकती है। होम्स पौर हीरोस पाउंडेशन कैनेडा भर में साविक पौजों के लिए नई कैम्यूनिटी खोलने का इरादा रखती है। जिसका आगाज एक ऐसे गाउं से हो रहा है जो हाल ही में कैल्गरी में मुकमल हुआ है। सिविलियन जिन्दगी को अपनाना साविक पौजियों के लिए मुश्किल हो सकता है। खास दोर पर वो लोग जिन्हों ने बैरून मुलक मिशनों में खिदमात अंजाम दी। बहुत से अफराद जिसमानी और नफसियाती मसाल के साथ खिदमत से वापस आते हैं जिसकी वज़त से मुलास्मतें तलाश करना और रहाईश मुश्किल हो जाती है। तकरीबन कैनेडा के 3500 साबिक पौजी हैं जो फिलहाद बेघर हैं और जादा तादात में बमुश्किल ही गुजर रही है। नया कैल्गरी गाउं 15 छोटे छोटे मकानास से बना हुआ है जो खुली सब्स जगा के चारों तरफ अंग्रेजी के लफ यू की शकल में तर्तीब दिया गया है। इस गाउं में वचाल का एक मरकज और एक कॉंसलर का दफ्तर और एहले खाना के लिए सहुलियाद स्विट बनाया गया है। कैनेड़ ने संसनी खेज मकाबले में आईलेंड को शकस दे कर ओलंपिक्स हौकी के लिए कॉलिफाई कर लिया है। मैच में आईलेंड को एग्रिक्रेट स्विट पर पांच शे से बरतरी हासल थी। मैच खतम होने से एक सेकंड पहले कैनेड़ ने एक फैसे पर वीडियो रिफरल मांगा जिस पर वीडियो एमपायर ने उसके हख में पेनलिटी स्ट्रोक दे दिया। मौके से फाइदा उठाते हुए कैनेड़ ने गोल स्कोर करके मुकाबला बराबर किया बार में शूट आउट्स में उसने कामया भी अपने नाम कर ली। से कबल पहले कॉलिफायर में आईलेंड ने कामया भी हास्थ कीती शिकस के बाद आरिश टीम ने एमपायर के फैसले को शबीद तन्कीद का निश्याना बनाया लबताए F.I.H. का कहना है कि एमपायर का फैसला हक्मी होता है कुछ बात कर लेते हैं वाइट हास में हेलोवन पार्टी का निकात किया गया जिसमें अमरीकी सदर डॉनल्ड ट्रम्प और मिलानिया ट्रम्प ने फाजी अहलकारों मुकामी अफराद के बच्चों से मुलाकात की फ़ी नहवाल इस रिपोर्ट में वाइट हास में हेलोवन पार्टी का निकात किया गया जिसमें अमरीकी सदर डॉनल्ड ट्रॉम्प और मिलानिया ट्रम्प ने फाजी अहलकारों वुखामी अफराद के बच्चों से मुलाकात की इस सलाना हेलोवन पासी में वाइट हाउस को कदू और सिया दरफ्तों से सजाया गया डॉनल्ल ट्रम्प और मिलानिया ने ना सिर्फ बच्छों के साथ वग बुजारा वलके हसी मजाग भी हूप गया बच्छों में केंडीज भी तक्सीम की तक्रीब में आने वाले बच्छों के लिबास भी काफी दिल चल्चते कोई स्पाइडर मैन तो कोई डानसौर्स रूप में नज़र आया अमरीकी महिक में दिफा पैंटेगान का कहना है कि दाइश रानुमा अबूबकर अलबगदादी की बाकियात को ठिकाने लगा दिया गया है जबके अमरीकी फौजी आपरेशन में दो आफराद को गिरस्तार कर लिया गया था अबुबकर अलगदादी की हलाकत के बाद शिद्द पसंद तन्जीम के नए सरवरक ऐलान कर दिया गया है वजीद चानते हैं स्रिपोर्ट में अबुबकर अलगदादी की बाकियात को चिकाने लगा दिया गया है अमरीकी जॉइन टीफ आप स्टाफ चेर्मिन मार्ट मैली ने अपने बायान में कहा कि अबुबकर अलगदादी की बाकियात को मेहफूस मकाम पर मुंतिकल किया गया और डी आने टेस्ट में शिनाफ के बाद बाकियात को ठिकाने लगा दिया गया है जनरल मैली का कहिना था कि आपरेशन में गिरिफतार दो अफराद को हिरासत में लेकर मحفوظ मकाम पर मुन्तिक्र किया गया बगदादी की मौत की तसावीर या फोटेश मीडिया से शियर करने का फिलहाग कोई मनसुबा नहीं दूसी जाने बरतामी मीडिया ने दावा किया है बरतामी मीडिया रिपोर्ट के मताबक राग के ताविक सदर सिद्दाम हुसीन के आर्मी आफिसर अब्दुल्ला करदाश को दाइश का नया सरवरा मकरर किया गया है यात है कि गुजशता रोज अमरीकी सदर डॉनलर ट्राम की जानिब से जारी बायान में कहा गया था कि दुनिया का सबसे बड़ा दैशित गर्द मारा गया लेकिन इस आपरेशन में कोई अमरीकी फौजी हलाक नहीं हुआ अमरीके की जानिब से मारे चौने वाले दाइश सरवरा अबूबकर अल-बगदादी के सर की खीमत 10 मिलियन डॉलर मकरर की गई थी इसे के साथ ही टाग टीवी के पाकस्तान स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही मजीद खबरों और आप देट्स के निये देखते रहे टाग टीवी